Hi friends, welcome back to the channel. मैं हूं shweta singh और आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं बहुत ही कम टाइम में फटाफट बनने वाली एक रेसिपी जो कि है instant recipe. इसे आप लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं, सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई रखी है गैस पे और उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा, उसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जीरा और जीरा डालने के बाद थोड़ा सा हम इसे ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे जीरा को। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट के और एक गाजर को भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। गाजर और प्याज को डाल देंगे। उसके बाद इसे थोड़ा सा फ्राई करते हुए पकाएंगे, बहुत ज़्यादा नहीं मतलब ब्राउन नहीं करना है। प्याज और गाजर को हल्का सा बस ऐसे ही पकाना है, थोड़ा सा फ्राई करना है इसे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बस ऐसे ही इसे हम थोड़ा सा तेल में फ्राई कर लेंगे और उसके बाद बाकी की सब्जियाँ इसमें ऐड करेंगे। ये बहुत ही फटाफट बनने वाली रेसिपी है, बहुत ही कम टाइम में बनती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ थोड़ी सी पत्ता गोभी कटी हुई और एक टमाटर को मैंने काट लिया है, वो भी मैं इसमें डाल दूँगी और साथ में मैं इसमें थोड़ी सी हरी मटर डाल दूँगी। आपको जो भी सब्जियाँ पसंद है आप इसमें डाल सकते हैं, गोभी वगैरह भी बारीक काट के इसमें डाल सकते हैं। और बस इनको अच्छे से मिक्स करके चला लेना है। तो ये आप देख सकते हैं। इसमें अगर आप बची हुई सब्जियां जो फ्रिज में थोड़ी-थोड़ी सब्जियां बच जाती हैं ना, तो इसमें आप ऐड कर सकते हैं और पालक वगैरह भी काट के इसमें डाल सकते हैं। जो भी आपके फ्रिज में बची हुई सब्जी हो थोड़ी-थोड़ी, तो सारी सब्जियां आप मिक्स करके इसमें डाल सकते हैं। फ़िलहाल मैंने इतना ही डाला है। तो इसे मैंने पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे कवर कर दिया था और पाँच मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और फिर से चला लेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। आप चाहें तो इसमें सारे मसाले को स्किप करके मैगी मसाला भी डाल के बना सकते हैं, उससे भी ये बहुत टेस्टी बनती है। हालांकि मैंने मैगी मसाला का यूज़ नहीं किया है, घर पे जो मसाले रहते हैं उससे मैं इसको बना के बता रही हूँ। और ये बहुत ही क्विक रेसिपी है, पाँच से दस मिनट में ये बन के तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो सारे मसालों को मैंने पाँच से सात मिनट चला के भून लिया था। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच सेजवान सॉस। और अगर आप सेजवान सॉस स्किप करना चाहते हैं तो आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। ये मैं एक इंस्टेंट और फटाफट बनने वाली रेसिपी बता रही हूँ, तो इसमें मैंने सेजवान सॉस का यूज़ किया है। और सेजवान सॉस को आप स्किप करके अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, नहीं तो अदरक लहसुन को बारीक काट के भी डाल सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक। सेजवान सॉस में भी नमक होता है तो उसी हिसाब से नमक डालिएगा।
और आप चाहें तो साथ में एक चम्मच टमाटो केचप भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। और अगर आप डालना चाहेंगे तो उससे भी टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। तो इन सबको काफ़ी अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे ढक के पकाऊंगी ताकि सारी सब्जियां अच्छे से पक के मिक्स हो जाएं। और पाँच मिनट के लिए मैंने इसे कवर कर दिया था और अब मैं ढक्कन हटा के देख लेती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी सब्जियाँ काफ़ी अच्छे से पक रही हैं। तो बस इसे अच्छे से चला के फिर से कवर कर देंगे ताकि मटर हमारी इसमें अच्छे से पक जाए और बाकी जो सब्जियां हैं वो भी अच्छे से पक जाएं। हालांकि इसमें मटर को ही पकने की ज़रूरत है, बाकी चीज़ें तो थोड़ा कच्चा भी अच्छा लगता है खाने में। तो बस इसे ढक ढक के ऐसे ही पका लेंगे। और ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से पक रहा है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। बहुत सिंपल रेसिपी है, फटाफट बनने वाली है। तो अभी मैं इस टाइम पे थोड़ा सा हरा धनिया इसमें डाल दूँगी। हालांकि मेरे रेसिपी में आप सब लोग देखते ही होंगे कि जब सब्जी या मसाला हमारा पकता है तभी मैं थोड़ा सा हरा धनिया डालती हूँ। और साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच घर की फ्रेश मलाई। ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन ये डालने से ना इसका रिच और क्रीमी लुक आता है, टेस्ट भी बहुत ही क्रीमी आता है। तो अगर आप डालेंगे तो ये रेसिपी और भी ज़्यादा अच्छी बनेगी। अगर आप इसे स्किप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मलाई को डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है और मलाई डालने से इसका टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाता है, बहुत ही रिच टेस्ट आता है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ कसूरी मेथी और इन सबको अच्छे से मिक्स करके चलाएंगे। और इंस्टेंट बनने वाली ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है और ये बहुत जल्दी बनती है। और अक्सर सुबह के टाइम जो हम लोग टिफ़िन वगैरह बनाते हैं या नाश्ता बनाते हैं तो बहुत कम टाइम रहता है और फटाफट हमें बनाना होता है, तो इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पे पाँच मिनट के लिए इसे मैंने कवर कर दिया था और पाँच मिनट के बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और ये आप देख सकते हैं ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो हालांकि इसको ऐसे ही रखना है जिस जैसे मैंने इसे रखा है, इसमें पानी वगैरह नहीं होना चाहिए। तो अब मैंने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और ये आप देख सकते हैं ये हमारी सिंपल सी और बहुत टेस्टी सब्जी बनके तैयार है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, फटाफट बनके तैयार होती है और सबको बहुत पसंद आती है। तो उम्मीद है आज की ये रेसिपी आप सबको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। साथ में अगर आपको कुछ भी रेसिपी के बारे में पूछना है या बताना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.